Hi students, good morning, welcome to Merasyllabus. आज हम स्टार्ट करने वाले हैं 9th class का Chapter 1st exercise 1.3। तो इसमें हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, write the following in decimal form and say what kind of decimal expansion each has. तो हमने जब इंट्रोडक्शन में पढ़ा था कि हमें डेसिमल एक्सपांशन करना है और फिर बताना है कि किस टाइप का ये डेसिमल एक्सपांशन है। तो इसमें जो फर्स्ट है वो हम देखते हैं, हमें डिवाइड करना है 36 को 100 से। तो सबसे पहले तो डिवाइड जाएगा नहीं, तो हमें क्या लगाना पड़ेगा, पॉइंट, और फिर हमें पॉइंट से ये ज़ीरो ऐड कर दिया, तो ये 103 पे गया, 300। अब सब्ट्रैक्ट करेंगे तो ये आ जाएगा 0, ये आ जाएगा 6, ठीक है। उसके बाद हमें क्या करना है, उसके बाद हमें एक ज़ीरो लेना है और हमें डिवाइड देना है, तो ये कंप्लीट चला जाएगा 106 चा 600, ठीक है। अब हमारे पास क्या बच गया, ज़ीरो। तो ये क्या है, अब डेसिमल एक्सपांशन फॉर्म तो ये हो गई 0.36, ठीक है। और ये किस टाइप का डेसिमल एक्सपांशन हो गया, ये हो गया टर्मिनेटिंग। क्यों टर्मिनेटिंग, क्यों? क्योंकि ज़ीरो हमारा रिमाइंडर रह गया और आगे डिवाइड होगा नहीं, क्योंकि कंप्लीट यहाँ पे हो चुका है। तो जो पहला ऑप्शन है वो किस टाइप का डेसिमल एक्सपांशन हुआ हमारा, टर्मिनेटिंग हुआ। इसी तरीके से हम सेकंड देखते हैं, इसमें है हमें डिवाइड करना है 1 को 11 से, ठीक है। तो सेम है हमारा, सबसे पहले डिवाइड जाएगा नहीं तो हमें यहाँ पे डॉट लगाना है, इसके नाम का यहाँ पे 1 आ जाएगा, ठीक है। उसके बाद फिर से नहीं जाएगा तो ये 0 और हमें यहाँ पे 0 लेना पड़ेगा। फिर हमें 11 9 जा 99 इस पे जाएगा, माइनस करेंगे तो ये 1 बच जाएगा, रिमाइंडर ऊपर से हमने फिर एक 0 ले लिया। उसके बाद से हम देखेंगे ये फिर से नहीं जाएगा तो हमें फिर क्या करना पड़ेगा, 0 और हमें एक और 0 लगानी पड़ेगी, राइट। अब फिर से किस पे गया, 9 पे गया, फिर से 99 हो गए, माइनस करेंगे फिर से 1 बच गया। तो हमने क्या देखा कि हमने यहाँ पे भी 1 बचा था, फिर 0 0 1 9 पे गया, फिर 1 बचा। तो ये आगे क्या हो रहा है कि टर्मिनेट तो नहीं हो रहा है, ये सेम 1 हमेशा बचता जाएगा। तो ये क्या हो जाएगा, इसका जो डेसिमल एक्सपांशन फॉर्म हो जाएगी वो हो जाएगी 0 9 और हम यहाँ पे बार लगा देंगे। तो इसका मतलब है आगे की डिजिट्स यही रहने वाली है। तो ये टर्मिनेट नहीं हो रहा तो ये क्या हो जाएगा, non terminating, non terminating repeating, रिपीटिंग मैंने क्यों लिखा, क्योंकि ये हर हर बार क्या हो रहा है, वन रिमाइंडर बचेगा और चीज़ें वापस रिपीट होंगी, ठीक है। अब हमारा इसमें जो थर्ड ऑप्शन है वो हम सॉल्व करते हैं। सो थर्ड क्या है, फोर वन बाई एट। तो इसको जब हम सॉल्व करेंगे तो ये क्या आ जाएगा, फोर को एट से मल्टीप्लाई करेंगे that is thirty two plus one, तो ये आ जाएगा थर्टी थ्री अपॉन एट। अब हमें डिवाइड कर किसको किससे करना है, हमें डिवाइड करना है थर्टी थ्री को एट से, राइट। तो एट फोर जा थर्टी टू, माइनस करेंगे तो रिमाइंडर बच गया वन। अब डिवाइड जाएगा नहीं तो हमें ज़ीरो ले लिया, यहाँ से क्या आ जाएगा एट वन जा एट, ठीक है। इसके बाद से डिवाइड में क्या बच गया टू, और फिर हमने लिया ज़ीरो तो ये चला गया एट टू जा सिक्सटीन, माइनस करेंगे फोर बच गया और ये हो गया एट फाइव जा फोर्टी। तो रिमाइंडर हमारा क्या आ गया, ज़ीरो आ गया। तो डेसिमल एक्सपांशन तो हमारा ये हो गया और ये क्या हो गया टर्मिनेटिंग। सेम टर्मिनेटिंग क्यों, क्योंकि हमारा रिमाइंडर ज़ीरो रह गया, ठीक है। ऐसे ही फोर्थ क्वेश्चन हम देखते हैं। फोर्थ है थर्टीन को थर्टीन से डिवाइड करना है थ्री को, राइट। तो सबसे पहले जो हम चीज़ देखेंगे वो जाएगा नहीं, तो हम यहाँ से ज़ीरो ले लेंगे और थर्टीन थ्री पे जाएगा, थ्री पे नहीं जाएगा टू पे जाएगा, तो थर्टीन टू ज़ा ट्वेंटी सिक्स, यहाँ पे आ जाएगा फोर, सब्ट्रैक्ट करेंगे तो उसके बाद जाएगा थर्टीन थ्री ज़ा थर्टी नाइन, उसके पास रिमाइंडर वन बच जाएगा और फिर ये डिवाइड जाएगा नहीं तो हम ज़ीरो लिखेंगे। अब ये जाएगा थर्टीन सेवन पे तो ये नाइन्टी वन हो जाएगा, जब सब्ट्रैक्ट करेंगे तो ये नाइन बच जाएगा और अब ये जाएगा सिक्स पे, थर्टीन सिक्स या सेवेंटी एट, ये आ गया इस पे टू ट्वेल्व, राइट। और अब फिर वापस से हम ज़ीरो ले लेंगे तो ये जाएगा नाइन पे, वन वन सेवन। अब रिमाइंडर हमारे पास क्या आ गया, थ्री आ गया, ठीक है। अब थ्री आ गया तो अब वापस हम जीरो करेंगे तो ये चला जाएगा टू पे, ट्वेंटी सिक्स। दैट मीन्स ये थ्री यहाँ से स्टार्ट था, ये वापस थ्री यहीं पे आ गया। तो हमारा जो डेसिमल एक्सपांशन वो क्या हो जाएगा, यहाँ तक हो जाएगा, क्योंकि ये टू तो वापस से रिपीट हो जाएगा, तो ये यहाँ तक रहेगा कंप्लीट जो डेसिमल एक्सपेंशन है, और ये क्या हो जाएगा, नॉन टर्मिनेटिंग रिपीटिंग। टर्मिनेटिंग तो क्यों, क्योंकि ज़ीरो नहीं आ रहा है और ये एक्सपांसन यहाँ से रिपीट हो जाए क्योंकि टू आ गया, ये वापस two three zero seven six nine और रिपीट होता रहेगा। तो ये ऐसे करना है। हमारा क्वेश्चन नंबर फोर कंप्लीट हो गए हैं। अब हम देखते हैं अपना नेक्स्ट क्वेश्चन। तो जो हमारा फिफ्थ है कि हमें डिवाइड करना है किसको, टू को डिवाइड करना है किससे, इलेवन से। तो स्टार्टिंग में डिवाइड जाएगा नहीं, तो हमने यहाँ पे ज़ीरो कर लिया, वन पे गया, इलेवन वन जा इलेवन, नाइन बचा रिमाइंडर। फिर हमने ज़ीरो ले लिया तो ये गया एट पे, तो एट्टी एट हो गया, हम डिवाइड करेंगे टू बच गया। अब वापस से टू ज़ीरो आ गया, तो फिर हमने किया वन पे, ये आ गया इलेवन, माइनस करेंगे नाइन आ गया, फिर हमने ज़ीरो लिया ऊपर से तो ये फिर एट पे चला गया, तो ये एट्टी एट हो गया, ये फिर ज़ीरो तो ये क्या हो रहा है, देखो one eight one eight repeat हो रहा है, तो डेसिमल एक्सपांशन तो क्या आ गया इसका पॉइंट वन एट बार, और ये क्या हो गया नॉन टर्मिनेटिंग रिपीटिंग। ठीक है, सेम वे में हमारा जो सिक्स्थ है वो है हमें डिवाइड करना है थ्री टू नाइन को फोर हंड्रेड से, राइट। तो इसमें हमें क्या करना पड़ेगा, वन पे जाएगा नहीं क्योंकि बड़ा है तो हमें पॉइंट लगा देंगे, यहाँ पे हम ज़ीरो ले लेंगे। अब हम हमारा जो डिवाइड है वो जाएगा बच्चों एट पे, तो eight zero zero, eight zero zero और एट फोर जा थर्टी टू, सब्ट्रैक्ट करेंगे तो ये ज़ीरो, यहाँ से नाइन में से ज़ीरो गए nine, thirty two, thirty two, zero. अब वापस से हम ज़ीरो लेंगे तो ये अब चला जाएगा टू पे, फोर हंड्रेड टू ज़ा एट हंड्रेड, ये हमारे पास सब्ट्रैक्ट करेंगे तो बच गया वन हंड्रेड। अब ज़ीरो ले लेंगे, ऊपर से फिर से हमारा जाएगा टू पे, ये हो गया एट हंड्रेड, सब्ट्रैक्ट करेंगे फिर हमारे पास टू हंड्रेड बच गया। ठीक है, ऊपर से हमने ज़ीरो लिया, अब ये हमारा फोर पे, फाइव पे, सॉरी फाइव फोर ज़ीरो बच गया। तो हमारा ये डेसिमल एक्सपांशन तो हो गया ये, और ये क्या हो गया टर्मिनेटिंग। टर्मिनेटिंग मैंने क्यों कहा, क्योंकि जीरो रिमाइंडर बच गया। So this was the first question of exercise 1.3 chapter first class ninth. The rest questions we will see in our next video. Till then bye bye, thank you.